नमश्कार जेश्री राथ हैं, मैं हूँ करिश्मा कौशेक और आप सभी तरश्रिकों का मेरे चानल पे और करिश्मा कौशेक पे बहुत बहुत सबागत है मेरे चानल को देखने के लिए बेल आइकन प्रेस करके यूट्यूब पे सब्सक्राइब कर लें, लाइक कीज़े और कमेंट करके जरूर बताइएगा के वीडियो हमारी कैसी लगी आपको आज अब बात करेंगे कि गोवर्धन पूजा का महत्व क्या होता है क्यूं मनाई जाती है ये गोवर्धन पूजा और इसके साथ साथ ये जो पूजा है, ये कौन से भगवान से जुड़ी हुई तो देखिए, गोवर्धन पूजा जो मनाई जाती है, अगर तिथी की सबसे पहले बात करें तो तिथी रहती है कार्तिक मास के शुक्रिपक्ष की प्रतिपदा तिथी ये तिथी जो आती है, ये अमवस्या तिथी के अगले दिन ही होती है यानि दिपावली के ठीक अगले दिन ही मनाई जाती है गोवर्धन पूजा अब इस पूजा को करते समय कुछ चीजों का ध्यान रखना बहुत ही जादा जरूरी होता है अब वो ध्यान क्या क्या रखना है सबसे पहले जो ये पूजा की जाती है इसमें भगवान गोवरधन की प्रतिमा बनाना या अकृती बनाना बहुत ही जादा जरूरी होता है अब इनकी जो अकृती हम बनाते हैं यानि इनकी जो चुत्र हम बनाते हैं फोटो बनाते हैं वो किस तरहां से बनाते हैं तो गोबर से लीप करके इनका जो अकृति है इनका जो चुत्र है वो बनाया जाता है और इस चीज का ध्यान रखा जाता है कि इनकी जो प्रतिवा बनाई जाती है वो जमीन पर लेटे हुए आगार में बनाई जाती है ना कि खड़े हुए आगार में इसके अलावा इनकी जो प्रतिवा बनाई जाती है वो आंगन में बनाई जाती है घर के अंदर या पूजा घर के यहां पे नहीं बनाई जाती है इनकी जो प्रतिवा बनाई जाती है वो घर के बहार यानी आंगन की तरफ मनाई जाती है इसके अरावा अगर देखा जाए तो इस दिन भगवान कृशन जी की पूजा राधना की जाते हैं अब देखें कृशन जी की पूजा राधना का महत्व क्या है क्योंकि वो ही भगवान गोवर्धन कहलाते हैं अब ऐसा क्यों है क्योंकि अगर पुरानी कथाओं के अनुसार देखें इस चीज को तो कही ना कही भगवान कृष्ण जो है गोवर्धन परवत को भगवान कृष्ण जी ने अपनी छोटी उंगली पर उठा लिया था और इसी लिए ये जो परव है इस परव पर भगवान कृष्ण जी की पूजा करना बेहत ही शुब माना जाता है अब पुरानी कथाओं के अनुसार अकर देखा जाए तो गोवर्धन परवत जो है भगवान कृष्ण ने क्यों उठाया था अपनी छोटी उंगली पर तो इसा कहा जाता है कि प्रिजवासियों पे इंद्रदेव ने अपना इतना अधिक प्रकोप दिखा दिया था वर्षा करके कि सभी प्रिजवासी जो थे वो कष्ट में आ रहे थे संकट में आ गये थे और तभी भगवान कृष्ण जी ने गोवर्धन परवत जो है अपनी छो इस लिए भगवान कृष्ण जी को सभी प्रिजवासियों ने चपन भोग का प्रिसात लगाया था चपन भोग बनाके खिलाए थे और इसी तरहां से जो इंद्रदेर थे उनका जो घमन्ड था कि वो बहुत संकट पैदा कर सकते हैं ब्रिजवासियों के लिए वो भी चूर कर दिया था तो इसी लिए इस पर्फ को भी इसी तरह से माना जाता है कि बुराई पर अच्छाए की जीत ये एक तरह से पर्फ जो है ये दर्शाता है कि कही न कहीं घमंड चाहे कितना भी अधिक हो मगर एक समय ऐसा आता है कि व्यक्ति का घमंड जरूर तूट जाता है तो इ अकृति बनाई जाती है तो भगवान कृष्ण जी की आकृति बनाई जाती है कोवर से और साथ ही साथ इनके साथ एक गाएं का बच्छडा भी बनाया जाता है और इनको पुश्प से और भी अलग-अलग चीजों से सजाया जाता है इसके बाद इनकी पूजा की जाती है न गव दान करते हैं ये गव पूजा करते हैं ये गव शाला में कोई भी चीज आप हराचारा हो गया ये अन्य चीज गव के लिए दान करते हैं तो ये भी आपको बहुत शुबफल की प्राप्ति करवाता है तो ये कुछ चीजे हैं जो गोवरधन पे पूजा पे आपको ध्या मिनट से ले करकी तीन बच के अठारा मिनट तक कर तो इस समय पे आप पूजा रावना कर सकते हैं और इनकी जो अकृति है वो बना सकते हैं तो इसी के साथ मुझे दीजे इजाज़त नमश्कार जैश्री रादे